हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बहुत दिनों से आप लोग class का वेट कर रहे हैं, हम लोग भी बाहर थे, ठीक है, हम भी एग्जाम एग्जाम की तैयारी में ही लगे हुए थे, तो इस चक्कर में वीडियो नहीं आ पाई, ठीक है। ज़्यादा कोर्स आपका नहीं बचा है। सोशल साइंस में आपके दो तीन टॉपिक रह रहे थे, तो उसकी पीडीएफ मैं ग्रुप में डाल दूंगा, ठीक है। उसमें स्टैटिक्स का एक दो टॉपिक है और एक दो टॉपिक रह रहे हैं, तो उन्हें मैं क्या करूँगा, उसकी पीडीएफ ग्रुप में डाल दूंगा, ठीक है। आप लोग ग्रुप से ऐड हो जाइएगा। इंग्लिश की अगर आप बात करें तो इंग्लिश की Classes जितनी भी बची हैं बहुत जल्दी आ जाएंगी, ठीक है। दो तीन दिन के अंदर सारा इंग्लिश का हो जाएगा, तो उसके लिए आप परेशान मत होना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि इंग्लिश की Classes नहीं आ रही, तो वो जल्दी आ जाएंगी, ठीक है। तो कोर्स जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, उसकी आप टेंशन मत लेना। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो पवन, जो आपकी सीरीज है, ठीक है। बहुत लोग ये भी पूछते हैं कि पवन अच्छी है, राजन अच्छी है, तो देखिए अच्छी दोनों है, लेकिन मिस्टेक सभी में है, ठीक है। लेकिन ये है कि आपको तैयारी करनी है तो वन मार्क्स के लिए बहुत ठीक रहती है, आप पढ़ सकते हैं उससे, लेकिन गलतियाँ हैं तो आपको चेक भी करना पड़ेगा, ठीक है, कि बहुत सारी मिस्टेक रहती हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो जितने भी ऑप्शनल क्वेश्चन दिए गए हैं इसमें पवन की सीरीज में, ठीक है। तो एक नंबर वाले सोशल साइंस के जितने भी क्वेश्चन हैं वो हम सब तैयार कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो इसमें प्रश्न दिया गया है वो है कि नाना साहब दत्तक पुत्र थे बाजीराव के, रानी लक्ष्मीबाई के, तात्या टोपे के या शिवाजी के। देखिए दत्तक पुत्र का मतलब होता है गोद लिया हुआ, ठीक है। दत्तक का मतलब क्या होता है? गोद लिया हुआ, जिसे गोद लिया गया था, ठीक है। तो नाना साहब जो थे वो दत्तक पुत्र थे, किसके थे? तो बाजीराव के थे, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, बाजीराव के पुत्र थे नाना साहब। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कुंवर सिंह किस राज्य के जमींदार थे, ठीक है। कुंवर सिंह का नाम आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा, ठीक है। जब भी हम क्रांतियों के बारे में पढ़ते हैं कि किसने कहाँ से क्रांति शुरू की, तो उसमें हम लोग कुंवर सिंह का नाम पढ़ते हैं, ठीक है। तो कुंवर सिंह ने कहाँ से क्रांति स्टार्ट की थी, या कह सकते हैं किस राज्य के जमींदार थे, ठीक है। तो राज्य तो नहीं कहेंगे, लेकिन यह है कि जगह जो थी, तो कौन सी जगह है? बैरकपुर, अवध, बिठूर या जगदीशपुर। तो देखिए कुंवर सिंह जो थे वो जगदीशपुर के जमींदार थे, ठीक है, जो आपका बिहार में पड़ता है, तो जगदीशपुर के ये जमींदार थे, ठीक है। तो द ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे doctor Rajendra Prasad, doctor Sachchidanand Sinha, doctor Bhimrao Ambedkar या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जब संविधान सभा बनी तो उसकी कई सारी मीटिंग हुई, ठीक है। तो जब पहली मीटिंग थी तो उसमें हमने क्या किया था, एक अस्थायी सदस्य बना दिया था, अध्यक्ष बना दिया था, ठीक है। क्यों बना दिया था अस्थायी? क्योंकि उसमें जो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे इन्हें अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था, क्योंकि इनकी एज बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। तो इन्हें पता कि बहुत ज़्यादा एज है, तो एक दिन के लिए इन्हें अस्थायी अध्यक्ष बना दिया गया, ठीक है। नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस की बात है। जब दूसरी मीटिंग हुई ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को, तो उसके बाद उस समय स्थायी अध्यक्ष बनाया गया किसे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, ठीक है। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो पहले स्थायी अध्यक्ष थे, ये चीज़ याद रखना।
कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अगर अस्थायी पूछ लिया जाए तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर स्थायी पूछा गया तो ये ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदुस्तान सामाजिक स्वाधीनता संगठन, जिसे हम लोग हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन कहते हैं, इसका गठन किसने किया था? देखिए दो पार्टियां थीं, पहले इसका नाम था एच आर ए, ठीक है, शॉर्ट में एच आर ए कहते थे, इसकी फुल फॉर्म थी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, ठीक है। इसकी स्थापना की थी आपकी राम प्रसाद बिस्मिल ने, ठीक है। इनके साथ चंद्रशेखर आज़ाद भी थे, सचिन नाथ सान्याल भी थे, ठीक है। तो ये सारे लोग थे जिसमें उत्तर प्रदेश के कुछ क्रांतिकारी और बंगाल के कुछ क्रांतिकारी मिले हुए थे, ठीक है। इन्होंने मिलकर एच आर ए जो संगठन था इसकी स्थापना की थी, ठीक है। बाद में क्या हुआ, इन्होंने ही स-, एक क्रांतिकारी संगठन था ये, इन्होंने ही जो काकोरी ट्रेन एक्शन है, ठीक है, जो काकोरी कांड के नाम से फेमस है, उसे इन्हीं लोगों ने किया था, ठीक है, कि ट्रेन में डकैती डाली थी, उन्हें पता था कि रुपए की ज़रूरत है, उसके बाद अंग्रेज़ों को भगाना भी है, तो इस चीज़ में ये सब शामिल थे, ठीक है। तो एच आर ए जब था तो उसके बाद फिर क्या किया गया कि चार जो क्रांतिकारी थे उन्हें फांसी दे दी गई, बाकी जो सोलह थे उन्हें भी चार साल से लेकर उम्र कैद तक सज़ा दे दी गई, ठीक है। तो ये जो एच आर ए था वो टूट गया। उसके बाद भगत सिंह आए, इसमें भगत सिंह शामिल हुए और चंद्रशेखर आज़ाद बचे। इन्होंने इसका नाम बदल दिया और इसका नाम रखा एच एस आर ए, यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन सोशलिस्ट एसोसिएशन करके, ठीक है। तो ये पार्टी का नाम था, नया पार्टी का नाम, ठीक है। अगर आप इंग्लिश में ही देखना है, इसे हिंदी में मत देखना, क्योंकि इसमें क्या है कि सामाजिक स्वाधीनता संगठन लिखा है और इंग्लिश में से हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन लिखा है, ठीक है। तो दोनों अलग अलग हैं, तो आप इंग्लिश में देखना। अगर एच आर ए आता है तो एच आर ए का जो गठन था वो रामप्रसाद बिस्मिल ने और चंद्रशेखर आज़ाद ने मिलकर किया था, ठीक है। अगर मुख्य नाम पूछा जाए तो रामप्रसाद बिस्मिल हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर पूछता है कि एच एस आर ए का गठन किसने किया था तो वो भगत सिंह और चंद्रशेखर आज़ाद ने मिलकर किया था, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, अगर एच आर ए आता है, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन आता है तो रामप्रसाद बिस्मिल हो जाएगा, अगर ये ऑप्शन में नहीं है तो चंद्रशेखर आज़ाद हो जाएगा। और अगर Hindustan Republican socialist, socialist association आता है, यानी कि एच एस आर ए आता है, तो उसका सही आंसर हो जाएगा आपका भगत सिंह, ठीक है। अगर वो ऑप्शन में नहीं है तो चंद्रशेखर आज़ाद, क्योंकि इन लोगों ने मिलकर किया था, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंदी जीवन पुस्तक के लेखक थे भगत सिंह, चंद्रशेखर आज़ाद, राजगुरु या सचिंद्र नाथ सान्याल। तो जो बंदी जीवन है ये किसने लिखी है? तो बंदी जीवन जो पुस्तक है वो आपकी लिखी है सचिन नाथ सान्याल ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के समय पांडिचेरी कब्जे में था। जब स्वतंत्रता हमें मिली उन्नीस सौ सैंतालीस में, उस समय जो पांडिचेरी था वो किसके कब्जे में था? पुर्तगालियों के, इंग्लैंड की महारानी के यानी कि अंग्रेजों के, ईस्ट इंडिया कंपनी के या फ्रांस के? तो देखिए जब स्वतंत्रता प्राप्ति हुई उस समय जो पांडिचेरी था वो फ्रांस के कब्जे में था, ठीक है। आपकी शायद बुक में गलत दिया है, पुर्तगाली दिया है, तो फ्रांस जो था उसके कब्जे में था पांडिचेरी, ठीक है। अगर हम गोवा की बात करें तो वो पुर्तगालियों के कब्जे में था, लेकिन अगर पांडिचेरी की बात करेंगे वो फ्रांसीसियों के कब्जे में था, ठीक है। तो इसका ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र के सबसे कम भाग पर वनों का विस्तार पाया जाता है, ठीक है। तो मतलब किसी भी राज्य की बात हो रही है, कौन सा ऐसा राज्य है जिसमें बहुत ज़्यादा कम वन पाए जाते हैं, ठीक है, वनों का विस्तार ना के बराबर है।
तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका हरियाणा, ठीक है। हरियाणा दिल्ली से लगता है तो इंडस्ट्रियल एरिया है, तो बहुत ज़्यादा कम वन पाए जाते हैं, मुश्किल से शायद पॉइंट फाइव परसेंट यहाँ पर वन पाए जाते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा कम है अगर एरिया के हिसाब से देखें हम तो, ठीक है। तो बा ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है,
कि देश के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाए जाने वाले वन हैं, ठीक है। अगर देश के क्षेत्रफल की बात करें तो सबसे ज़्यादा कौन से वन पाए जाते हैं? आपने पता कि वन कई प्रकार के होते हैं, ठीक है। मानसूनी वन आ जाते हैं, सदाबहार वन आ जाते हैं, ठीक है, पतझड़ वन आ जाते हैं, दलदली वन आ जाते हैं। तो सबसे ज़्यादा कौन से वन हैं जो भारत में पाए जाते हैं? आर्द्र मानसूनी वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन या दलदली वन। तो देखिए अगर हम भारत की बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये उन जगह पाए जाते हैं जहाँ पर 100 सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा होती है, ठीक है। और वर्षा होती है तो गर्मी भी, और इनका पतझड़ बनने से इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये क्या करते हैं, जैसी गर्मी स्टार्ट होती है उसके स्टार्टिंग में ही अपनी पत्तियाँ एक साथ गिरा देते हैं। जबकि सदाबहार वन क्या होता है, वो अलग-अलग टाइम पे गिराते हैं, इसलिए वहाँ पर वो सदाबहार बने रहते हैं, मतलब हमेशा हरे भरे देखने को मिलेंगे, कब कौन सा पेड़ गिरा दे पता नहीं, ठीक है। तो वो सदाबहार रहते हैं। लेकिन पतझड़ वन में क्या होता है कि एक साथ पत्तियाँ गिराते हैं, इसलिए इसे उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन कहा जाता है। इन्हें मानसूनी वन भी कहते हैं, ये चीज़ याद रखना, उष्णकटिबंधीय मानसूनी वन। आपको पहला ऑप्शन दिख रहा होगा लेकिन वो आर्द्र मानसूनी है, ठीक है। लेकिन ये क्या है कि उष्णकटिबंधीय मानसूनी होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा कि सर्वाधिक क्षेत्रफल पे कौन से वन पाए जाते हैं, तो उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन पाए जाते हैं या उष्णकटिबंधीय मानसूनी वन पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मौसम कैसे बनता है, ठीक है। ये मौसम जो चेंजमेंट होता रहता है, जब सर्दी गर्मी बरसात ये सब आता रहता है, तो ये कैसे आता है? पहला है कि पृथ्वी के परिक्रमण के कारण, यानी कि जो पृथ्वी है वो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, ठीक है, परिक्रमण कर रही है, तो उसके कारण ये होता है। दूसरा है कि पृथ्वी के घूर्णन के कारण, मतलब अपने अक्ष पर ही घूमती रहती है, जैसे आपने क्या रखा, एक बॉल रख ली टेबल पर और उसे घुमाते जा रहे हैं, ठीक है। जब पृथ्वी ऐसे घूमती है तो इसके कारण मौसम में चेंजमेंट होता है, मौसम आते हैं। तीसरा कि उदग्र से साढ़े तेईस डिग्री अंश पर धुरी के झुकाव के कारण, या साढ़े तेईस डिग्री जो झुकी हुई है उसके कारण ऐसा होता है, या क्षैतिज से साढ़े, अ, छियासठ डिग्री अंश पर धुरी के झुकाव के कारण, या जो साढ़े छियासठ डिग्री जो झुकी हुई है उसके कारण इसमें चेंजमेंट होता है, ठीक है, इसके कारण मौसम आते हैं। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा पृथ्वी के परिक्रमण के कारण, ठीक है। पृथ्वी जो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रही है, दूर जाती है तो सर्दी आ जाती है, पास जाती है गर्मी आ जाती है, ऐसे करके मतलब जो चक्कर लगाती है ना, उसके कारण मौसम चेंजमेंट होता है, ठीक है। सर्दी गर्मी बरसात ये सब चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्कटिक बिलो है, ठीक है, ये क्वेश्चन एक नंबर में पूछा जाता है, 2016 में पूछा गया। तो आर्कटिक बिलो क्या है? पर्वत का नाम है, वन का नाम है, बाँध का नाम है या झाड़ी का नाम है? तो झाड़ी का नाम जो होता है वह है, ठीक है। आर्कटिक बिलो किसे कहते हैं? तो ये एक झाड़ी का नाम है, ठीक है। द ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीसी का नाम है एक प्रकार के मच्छर का, एक प्रकार की मछली का, एक प्रकार की मक्खी का या एक प्रकार के कुत्ते का, ठीक है। तो याद रख लेना सीसी क्या है, एक प्रकार की मक्खी है, ठीक है, इसका नाम है सीसी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मलेरिया की दवा कुनैन बनाई जाती है मदार के पत्तों से, भांग के पत्तों से, नीम के वृक्ष की छाल से या सिनकोना वृक्ष की छाल से। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। टेट वगैरह में तो नॉर्मल है, ये पूछा ही जाता है, ठीक है। कहीं कोई भी एग्जाम देंगे ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा गया है, ठीक है। तो मलेरिया की जो दवा है कुनैन किससे बनाई जाती है? तो सिनकोना वृक्ष की छाल से बनाई जाती है। द ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। किससे बनाई जाती है? तो सिनकोना वृक्ष की छाल से बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पंचशील सिद्धांतों में सबसे महत्वपूर्ण है, पहला प्रादेशिक अखंडता, संप्रभुता का पारस्परिक सम्मान, दूसरा है अनाक्रमण, तीसरा है अहस्तक्षेप, तीसरा है कि शांतिपूर्ण सह अस्तित्व तथा समानता और पारस्परिक कार्य। जब भी ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिला करें तो देखा करो सबसे बड़ा आंसर कौन सा है, ठीक है, सबसे बड़ा ऑप्शन कौन सा है, और देखा करो सबसे पॉजिटिव कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पर द ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि शांतिपूर्ण आ रहा है, ठीक है, तो इसी की वजह से ये ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के प्रमुख नेता थे सरदार पटेल, दादाभाई नौरोजी, महात्मा गांधी या नाना साहिब, ठीक है। तो जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उसके प्रमुख नेता पूछे गए हैं। तो आपने सरदार पटेल का नाम तो उस टाइम का नहीं सुना होगा, ठीक है ना, महात्मा गांधी का नाम सुना होगा, ठीक है, क्योंकि अठारह सौ उनहत्तर में तो उनका जन्म हुआ है। दादाभाई नौरोजी जो थे वो समाज सुधारक थे, ठीक है, तो इनका नाम भी आप नहीं सुनेंगे स्वतंत्रता संग्राम में। आपने नाम सुना होगा नाना साहिब का। कानपुर में इन्होंने नेतृत्व किया था अंग्रेजों के विरुद्ध, ठीक है, क्रांति की शुरुआत की थी कानपुर में, ठीक है। तो नाना साहिब इसका सही आंसर हो जाएगा। द ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक है, इसमें ऑप्शन बा दिया गया वो बिल्कुल गलत है, ठीक है, नाना साहब इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रानी लक्ष्मीबाई का संबंध किस राज्य से था, ठीक है। देखिए राज्य राज्य दे दिया जाता है, लेकिन राज्य का मतलब यहाँ पर जो जगह है उस समय राज्य कहा जाता हो सकता है उसे, ठीक है। तो ये कहाँ से इनका संबंध था? झांसी से, कानपुर से, दिल्ली से, अवध से। तो रानी लक्ष्मीबाई आपने सभी को पता होगा, मुश्किल ही है शायद किसी को ना पता हो कि रानी लक्ष्मीबाई झांसी से थी, ठीक है। तो झांसी की रानी भी इन्हें कहा जाता है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाना साहब का वास्तविक नाम क्या था? धुंधु पंत, बाजीराव, गंगाधर राव या इनमें से कोई नहीं। तो नाना साहब तो जो थे वो आपको पता है कि दत्तक पुत्र थे ये बाजीराव के, ठीक है। तो बी ऑप्शन तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। और महाराष्ट्र के थे, ठीक है, ये भी आपको क्लियर हो गया होगा, लेकिन इन्होंने नेतृत्व किया था कहाँ से? कानपुर से, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा धुंधु पंत, ठीक है। धुंधु पंत जो था वो नाना साहब का वास्तविक नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का स्वतंत्रता संग्राम एक सैनिक क्रांति थी, यह कथन किसका था? सर जॉन लॉरेंस का, जेम्स आउटम का, एल ई आर रोज का या एस एस सेन का? तो किसने ये कहा था कि जो पहला अठारह सौ सत्तावन की जो स्वाधीनता संग्राम है वो एक सैनिक क्रांति है। देखिए बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे इतिहासकार थे, उन्होंने अपने अपने ढंग से कहा। किसी ने कहा कि पहला स्वतंत्रता संग्राम था, किसी ने कहा कि पहली सैनिक क्रांति थी, ठीक है, तो किसी ने पहला और आखिरी भी बता दिया, ठीक है। तो कई लोगों ने अपने अपने ढंग से बताया। तो इसमें पूछा गया कि अठारह सौ सत्तावन का स्वाधीनता संग्राम जो था वो एक सैनिक क्रांति किसने बताया था, कि सैनिकों ने वो क्रांति की थी, ठीक है। तो ये कथन था आपका सर जॉन लॉरेंस का, ठीक है। ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, सर जॉन लॉरेंस ने ये कहा था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जगदीशपुर बिहार में स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया। कई बार हम लोग इससे पहले भी जान चुके हैं, ठीक है, मैंने बताया भी था कि कुंवर सिंह इसका सही आंसर हो जाएगा। ये जगदीशपुर के थे और जगदीशपुर बिहार में आता है, ठीक है। आज के टाइम का अगर हम बात करें तो भोजपुर जो जिला है बिहार का, ठीक है, वहाँ पर ये पड़ता है। तो ये वहीं के थे और वहाँ पर इन्होंने स्वतंत्रता संग्राम का नेतृत्व किया था। तो यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रानी अवंतीबाई किस रियासत की रानी थी? झांसी की, रामगढ़ की, जगदीशपुर की या अवध की? तो देखिए झांसी की तो नहीं थी, मणिकर्णिका रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है, वो तो झांसी की थी। जगदीशपुर के तो कुंवर सिंह थे, तो वहाँ की भी नहीं थी, ठीक है। तो रामगढ़ और अवध बचा। तो रानी अवंतीबाई जो थी वो रामगढ़ रियासत की रानी थी, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मंगल पांडे किस ब्रिटिश छावनी के सैनिक थे? झांसी के, जगदीशपुर के, बैरकपुर के या कानपुर के? तो आप सभी को पता मंगल पांडे जो थे वो ब्रिटिश छावनी के सैनिक थे, किसके थे? तो बैरकपुर के थे, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने, स्वामी रामकृष्ण परमहंस ने, स्वामी दयानंद सरस्वती ने या राजा राम मोहन राय ने? तो यहाँ पर रामकृष्ण मिशन की बात हो रही है और इसकी स्थापना किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद ने की थी, ठीक है। अठारह सौ सत्तानवे में इसकी स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। तो यहाँ पर ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ था? अड्यार में, कोलकाता में, सहारनपुर में या बम्बई में या मुंबई में? ठीक है, तो थियोसोफिकल सोसाइटी की यहाँ पर बात हो रही है और इसका मुख्यालय कहाँ था? तो अड्यार जो कि चेन्नई में स्थित है वहाँ पर इसका मुख्यालय था। तो यहाँ पर ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय कहाँ था? तो अड्यार जो जगह है चेन्नई में वहाँ पर था, ठीक है। हो सकता है चेन्नई दे दे इसकी जगह, तो याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अलीगढ़ में मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की? सर सैयद अहमद खान ने, मिर्जा गुलाम अहमद ने, मोहम्मद अली जिन्ना ने या सैयद अहमद बरेलवी ने? तो याद रखना अलीगढ़ में मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल जो कॉलेज था इसकी स्थापना की थी सर सैयद अहमद खान ने, ठीक है। पहला ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, sir Syed Ahmad Khan. Next question है कि ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई? अठारह सौ पचहत्तर, अठारह सौ अठासी, सॉरी अट्ठाईस ईस्वी में, अठारह सौ बयासी ईस्वी में या अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में? तो देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। कब की थी? तो अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में की थी, ठीक है। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ब्रह्म समाज ये समाज वगैरह पूछ लिए जाते हैं एक नंबर में, ठीक है। तो ब्रह्म समाज की स्थापना सबसे पहले हुई थी, ठीक है। कब हुई थी? अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुई थी। किसने की? राजा राम मोहन राय ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजा राम मोहन राय कौन थे? ब्रह्म समाज के संस्थापक, आर्य समाज के संस्थापक, रामकृष्ण मिशन के संस्थापक या इनमें से कोई नहीं? तो अभी मैंने आपको बताया कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर हम बात करें आर्य समाज की तो इसकी स्थापना की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने, ठीक है। अगर हम रामकृष्ण मिशन की बात करें तो इसकी स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्य समाज के संस्थापक थे महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, स्वामी दयानंद सरस्वती या इनमें से कोई नहीं। तो अभी मैंने आपको बताया आर्य समाज की जो स्थापना थी वो 1875 में की थी। किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, ठीक है। यहाँ पे सा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई? तो देखिए रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? स्वामी विवेकानंद ने की। कब की थी? तो अठारह सौ सत्तानवे को की थी, ठीक है। तो यहाँ पे सा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सती प्रथा का अंत किसने कराया? तो आपको पता है कि लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे उनके समय में हुआ था, ठीक है। किसने इस चीज़ का विरोध किया था, किसने ये बात पहुंचाई थी उन तक? तो वो पहुंचाई थी आपकी राजा राम मोहन राय ने, ठीक है। तो राजा राम मोहन राय जो है वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक है। अगर गवर्नर का नाम आएगा तो सर विलियम बेंटिक आ जाएगा, ठीक है। लॉर्ड विलियम बेंटिक जो थे उनके समय में ये हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई 1875 ईस्वी में, 1885 ईस्वी में, अठारह सौ पचानवे ईस्वी में या 1905 ईस्वी में। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, कि राष्ट्रीय कांग्रेस जो थी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1885 में हुई थी, ठीक है। कब हुई? 1885 में। बा ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की? महात्मा गांधी ने की, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की, श्रीमती एनी बेसेंट ने की या ए होम द्वारा, ए होम जो अंग्रेज थे अधिकारी, इन्होंने की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए ओ ह्यूम, ठीक है। ये इटावा के शायद उस समय कुछ थे, ठीक है, तो इन्होंने ही की थी, अंग्रेज अधिकारी थे ये, ठीक है, कलेक्टर वगैरह थे शायद इटावा की ये। तो ए ह्यूम द्वारा ये स्थापना की गई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, ठीक है। तो द ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अधिवेशन कहाँ पे हुआ? तो आपको पता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1885 में, उसके बाद हर साल इसके अधिवेशन हुआ करते थे, ठीक है। तो उसमें कई बार अध्यक्ष पूछे जाते हैं कि नागपुर अधिवेशन हुआ तो उसके अध्यक्ष कौन थे, महात्मा गांधी कौन से अधिवेशन के अध्यक्ष थे, ऐसे करके ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब आप आगे पढ़ेंगे, ठीक है, जब टेट टेट की तैयारी करेंगे तो ये सारी चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी आपको, ठीक है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन था वो कहाँ पर हुआ था? तो वो हुआ था आपका बम्बई में, ठीक है। कहाँ पर हुआ था? बम्बई में, जिसे हम आज मुंबई के नाम से जानते हैं। तो आ ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ठीक है, जब 1885 में पहला अधिवेशन हुआ था उसके अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी, जिन्हें डब्ल्यू सी बनर्जी के नाम से भी हम जानते हैं, दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले या बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, तो पहला जो अधिवेशन हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, उसकी अधिवेशन की अध्यक्षता की थी आपकी व्योमेश चंद्र बनर्जी ने। अगर ये नाम नहीं आता तो शॉर्ट में आएगा डब्ल्यू सी बनर्जी, ये याद रखना, ठीक है। तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, यह नारा किसने दिया था? बहुत फेमस नारा है, अभी बीपीएससी का पेपर भी हुआ है, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, ये नारा किसका है? दादा भाई नौरोजी का, मोतीलाल नेहरू का, बाल गंगाधर तिलक का या महात्मा गांधी का? तो ये नारा दिया था आपका बाल गंगाधर तिलक ने, ठीक है। इसका ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन इंडियन नेशनल कांग्रेस के उदार दल से संबंधित था? तो ये चीज़ हमने पढ़ी भी थी कि दो दल थे, एक था सॉरी तीन दल थे, एक नरमवादी थे, एक गर्मवादी थे, ठीक है, जिन्हें हम लोग उदारवादी भी कहते थे, ठीक है, जो नरम दल था उन्हें उदारवादी कह लेते थे, ठीक है, गरम दल था। उसके बाद एक गांधी युग आया, ठीक है, इसमें गांधी जी और उनसे संबंधित जो उनकी विचारधारा को मानते थे वो लोग थे, ठीक है। तो इसमें पूछा गया उदार दल के बारे में, जो उदार दल था वो था आपका नरमपंथी, ठीक है, तो नरमपंथियों का दल था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका फिरोज शाह मेहता, क्योंकि मैंने आपको बताया कि गरम दल में कौन जो प्रमुख नेता थे तो वो लाल बाल पाल थे, ठीक है। जब भी आप लाल बाल पाल देख लें तो समझ जाएं कि वो गरमवादी दल था, ठीक है, जो गरमपंथी लोग थे उनका दल था, ठीक है, जिसमें आपको बाल गंगाधर तिलक देखने को मिलेंगे, ठीक है, जो बाल के नाम से फेमस है, लाला लाजपत राय जिन्हें लाल कहते थे, ठीक है, और तीसरे थे आपके बिपिन चंद्र पाल जिन्हें पाल कहते थे। तो ये लाल बाल पाल थे, ये सारे जो, जो भी थे वो गर्म दल से संबंधित थे, जबकि फिरोज शाह मेहता जो थे वो उदार दल से संबंधित थे, यानी कि नरमपंथी थे, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका द ऑप्शन. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड की जो घटना थी वो कब हुई थी? तो आप सभी को पता होना चाहिए, आंसर बहुत इंपॉर्टेंट है। 13 मार्च 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट बनता है वो है कि चौरी चौरा कांड जो था वो कब हुआ था, ठीक है। तो चौरी चौरा कांड जो था वो 5 फरवरी 1922 को हुआ था। 5 फरवरी नहीं दी, सभी में 6 दी है, तो 6 फरवरी 1922 हो जाएगा, ठीक है। दो ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। कब हुआ था? तो 6 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हुआ था। इसके बाद जो असहयोग आंदोलन था उसे वापस ले लिया था किसने? महात्मा गांधी ने, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ किया गया? ये तो आप सभी को पता होना चाहिए, बहुत फेमस है। 1942 में किया, 1946 में किया, 1930 में किया। कब प्रारंभ किया था? महात्मा गांधी ने किया था। तो सन 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन चलाया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइमन कमीशन भारत कब आया था? ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि साइमन कमीशन जो था वो भारत कब आया था? 1922 ईस्वी में, 1924 ईस्वी में, 1926 ईस्वी में, 1928 ईस्वी में। तो भारत छोड़ो आंदोलन, सॉरी साइमन कमीशन की अगर हम बात करें तो ये 1928 में आया था, ठीक है। कब आया था भारत? 1928 में आया था। तब नारे लगाए गए थे, Simon commission go back go back करके नारे लगाए थे, ठीक है। तो इसी में एक जगह विरोध हो रहा था, उसमें लाला लाजपत राय जो थे उनके लाठी वगैरह लग गई थी, वो घायल हुए, फिर वो एक्सपायर हो गए, ठीक है। तो यही साइमन कमीशन था, 1928 में ये आया था, 1930 में शायद इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, ठीक है। तो दो ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइमन कमीशन का विरोध करते हुए निम्नलिखित में से कौन पुलिस की लाठियों के प्रहार में शहीद हो गए थे, ठीक है। किसी को लाठी लगी थी और वो शहीद हो गए थे, तो कौन थे वो? मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, गोपाल कृष्ण गोखले या देशबंधु चितरंजन दास, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया तो लाला लाजपत राय जो था वो उसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बा ऑप्शन क्या है, बिल्कुल ठीक हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण स्वराज की मांग कहाँ की गई? लाहौर अधिवेशन में, रावलपिंडी अधिवेशन में, दिल्ली में या झांसी में? तो मैंने आपको बताया कि कांग्रेस के अधिवेशन होते थे हर साल, तो ये कौन सा अधिवेशन था, कहाँ पर यह अधिवेशन हुआ था जहाँ पर पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लाहौर, ठीक है। जो लाहौर अधिवेशन था उसमें पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी कि हमें पूरी स्वतंत्रता चाहिए, अब से हम अपना स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे, इसलिए 26 जनवरी 1930 को हमने स्वतंत्रता दिवस भी मना लिया था, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी अफ्रीका से भारत कब लौटे? 1914 ईस्वी में, 1916 ईस्वी में, 1918 ईस्वी में या 1920 ईस्वी में? ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि महात्मा गांधी अफ्रीका गए थे, ठीक है, वहाँ पर रंगभेद की जो नीति थी उसके खिलाफ वहाँ पर विरोध भी किया था इन्होंने। और
देखिए सही आंसर है 9 जनवरी 1915, क्योंकि 1915 को ही ये वापस लौटे थे, इसलिए हम लोग 9 जनवरी को प्रवासी दिवस भी मनाते हैं। ठीक है, तो सही आंसर क्या है? 1915।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कैबिनेट मिशन भारत कब आया? ठीक है, कैबिनेट मिशन आपको पता कि भारत आया था, उसने संविधान सभा का निर्माण किया और उसी संविधान सभा ने फिर संविधान बनाया था भारत का। ठीक है, तो कैबिनेट मिशन की बात हो रही है, 1945 में ये भारत आया था, 1946 में आया, 1947 में आया, 1948 में आया था। तो 24 मार्च 1946 को ये भारत आया था। ठीक है, गठन हो गया था इसका, लंदन में ही इसका गठन हो गया था, लेकिन भारत ये कब आया था? तो 24 मार्च 1946 को ये भारत आया था। ठीक है, गठन भी इसका फरवरी में हुआ था 1946 में। तो ये चीज़ याद रखना, बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। 1946 को कैबिनेट मिशन भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब हुआ? 12 नवंबर 1930 को, 12 सितंबर 1930 को, 15 जनवरी 1931 को या 15 फरवरी 1932 को। तो आप सभी को पता होना चाहिए गोलमेज सम्मेलन जो थे वो तीन हुए थे, लंदन में हुए थे तीनों। ठीक है, गोलमेज सम्मेलन क्यों कहते हैं? क्योंकि गोल मेज होती थी जिसके चारों तरफ ये सारे नेता वगैरह बैठे होते थे। ठीक है, जो भी भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, जो अंग्रेजों का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, ठीक है, तो ये सारे लोग बैठे होते तो मीटिंग चलती थी, चीज़ों पर डिस्कस होता था कि मुद्दा उठाया जाता था, उसके ऊपर डिस्कस किया जाता था। तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन जो था वो 12 नवंबर 1930 ईस्वी को हुआ था। ठीक है, तो ए ऑप्शन जो है वो यहाँ पर बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आज़ाद हिंद फौज का पुनर्गठन किसने किया? सुभाष चंद्र बोस ने, चंद्रशेखर आज़ाद ने, भगत सिंह ने या इनमें से कोई नहीं? देखिए इसमें पुनर्गठन कहा गया है, इसका मतलब है कि पहले भी इसका गठन हो चुका था। ठीक है, तो आज़ाद हिंद फौज का सबसे पहले गठन किया गया था अफगानिस्तान में। ठीक है, तो वो एक राजा थे, कैप्टन मोहन सिंह थे, कई सारे लोग थे, तब ये गठन किया गया था। लेकिन सबसे ज़्यादा अगर हम सुनते हैं तो वो सुनते हैं किसका नाम? सुभाष चंद्र बोस का। ठीक है, क्योंकि इन्होंने इसका पुनर्गठन किया था। ठीक है, तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा कि आज़ाद हिंद फौज का पुनर्गठन किसने किया? तो सुभाष चंद्र बोस ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी के अतिरिक्त किसकी जयंती मनाई जाती है? ये क्वेश्चन तो आपको याद होना चाहिए। ठीक है, कि महात्मा गांधी के अतिरिक्त हम किसी और की भी जयंती मनाते हैं 2 अक्टूबर को, वो किसकी मनाते हैं? तो लाल बहादुर शास्त्री की मनाते हैं। बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा की थी, किसके विरोध में की थी? रॉलट एक्ट के विरोध में, क्रिप्स मिशन के विरोध में, उत्तरदायी शासन की स्थापना हेतु या नमक कानून तोड़ने हेतु। ये क्वेश्चन भी देखिए अभी बीपीएससी का मैंने पेपर देखा था तो उसमें ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, कि दांडी यात्रा को किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो नमक सत्याग्रह के नाम से इसे जाना जाता है दांडी यात्रा को। ठीक है, तो दांडी यात्रा का दूसरा नाम पूछा गया था, तो इसे नमक सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर क्या आंसर हो जाएगा? तो द ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा कि नमक कानून जो था उसे तोड़ने के लिए दांडी यात्रा शुरू की थी गांधी जी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी काफी पूछा जाता है कि great old man of India किसे कहा जाता है? किसे ये जो क्या कहते हैं, पदवी दी गई थी, ठीक है, great old man of India की, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले को, सुरेंद्रनाथ बनर्जी को, दादा भाई नौरोजी को या फिरोज शाह मेहता को। तो देखिए great old man of India किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है, क्योंकि काफ़ी ओल्ड थे यार, 1825 में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। अब सोचिए 1906 तक ये अधिवेशन में आते जाते रहे, ठीक है, तो बहुत एजेड थे ये, तो इसलिए इन्हें great old man of India की पदवी दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने की? अभी मैंने आपको बताया, इसे शॉर्ट में हम इंग्लिश में क्या कहेंगे, एच आर ए कहते हैं, ठीक है। तो एच आर ए की स्थापना किसने की? अब देखिए इसमें ऑप्शन में राम प्रसाद बिस्मिल का नाम नहीं दिख रहा है, चंद्रशेखर आज़ाद का दिख रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा चंद्रशेखर आज़ाद, ठीक है। अगर एच एस आर ए होता तो भगत सिंह हो जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दादा भाई नौरोजी राष्ट्रीय कांग्रेस अध्यक्ष कब बनाए गए? ठीक है, जो अधिवेशन होते थे, मैंने कहा था सभी अधिवेशन में एक ना एक अध्यक्ष चुना जाता था, ठीक है। तो दादा भाई नौरोजी जो थे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बनाए गए थे? तो अठारह सौ छियासी में बनाए गए थे, ठीक है। पचासी में कौन था? तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे, यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। अठारह सौ छियासी में जो हुआ उसमें दादा भाई नौरोजी बनाए गए। तीन बार ये बने थे, ठीक है, छियासी में बने, बानवे में बने, फिर उन्नीस सौ पाँच के आसपास, छः के आसपास बने थे, ठीक है। तो सबसे पहले बने थे ये अठारह सौ छियासी में, तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी हत्या करके लाला लाजपत राय की मृत्यु का बदला लिया गया? जनरल डायर की, सैंडर्स की, वारेन हेस्टिंग की या एंडर्स की? तो आपको पता होना चाहिए लाला लाजपत राय की हत्या का बदला लिया गया था किसे मार के? तो सैंडर्स को मार के। बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। जनरल डायर को कब मारा गया था? तो जनरल डायर को उधम सिंह ने मारा था, जो जलिया वाला बाग हत्याकांड हुआ था उसमें उसने ऑर्डर दे दिया था, ठीक है, गोलियां चलाने का, तो इसलिए उधम सिंह ने उसे मारा था, ठीक है, जनरल डायर को। लेकिन यहाँ पर सही आंसर क्या है? सैंडर्स हो जाएगा, बी ऑप्शन बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत सेवक समाज के संस्थापक कौन थे? बिपिन चंद्र पाल, लाला लाजपत राय, गोपाल कृष्ण गोखले या बाल गंगाधर तिलक? तो देखिए भारत सेवक समाज के संस्थापक कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले थे, ठीक है। ऐसा ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। देखिए जिन ऑप्शन में आपको ये या कह सकते हैं जिस प्रश्नों में आपको डॉट दिख रही है ना कि डॉट वगैरह लगी हुई है, तो वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्हें अच्छे से पढ़ना है क्योंकि वो आपको जल्दी याद नहीं होंगे, ठीक है। तो उन्हें अच्छे से याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हैं, आ भी सकते हैं वो, ठीक है। जिनमें डॉट लगी हुई है उन्हें तो अच्छे से पढ़ लेना। जैसे इसमें डॉट लगी थी कि भारत सेवक समाज के संस्थापक कौन थे, तो गोपाल कृष्ण गोखले थे। ऊपर लगा है great old man of India, ठीक है, किसे कहा जाता है? दादा भाई नौरोजी कहा जाता है। तो ऐसे करके नहीं याद कर लेना, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम इतना ही क्वेश्चन रखते हैं, ठीक है, सौ के लगभग क्वेश्चन है, तो नेक्स्ट वीडियो में वो कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अच्छे से इन्हें अच्छे से याद कर लेना, रिवाइज कर लेना, ठीक है। जहाँ पर डाउट होता कि ये आपको याद नहीं रहेगा तो उसे अच्छे से कम से कम पाँच छः बार पढ़ना, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.